Good morning students, Maa Ram Murti Classes में मैं Sanjay Saini आप सभी का स्वागत करता हूं। Students, आज हम लोग Class -12 का फोर्थ चैप्टर की Exercise 4.2 के क्वेश्चन नंबर 14 वही से आगे करेंगे। तो फोर्टीन्थ क्वेश्चन क्या है Students हमारे पास Determinant का फोर्टीन्थ, ये देखिए, इससे पहले आप लोग इसकी पिक ले सकते हो, ये 14, 15, 16, 17, और देखते हैं आज कितने क्वेश्चन कर पाते हैं हम लोग इस वीडियो में। हमने ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिनट्स की वीडियो बनानी है। सो Students, हमारा फोर्टीन्थ का जो फर्स्ट पार्ट है वो क्या है? फोर्टीन्थ का फर्स्ट पार्ट है, इस Determinant को मुझे lambda square plus three x into three x plus lambda के इक्वल प्रूव करना है। अब देखिए Students, हमें थ्री एक्स प्लस लैम्डा चाहिए तो हमें मिल गया थ्री एक्स प्लस लैम्डा। कैसे मिल गया? अगर मैं इस तरह से ऐड करूं x plus x, two x plus x, three x plus lambda, ये भी थ्री एक्स प्लस लैम्डा, ये भी, या रो वाइज ऐड करोगे तो भी एक्स और एक्स और x, three x plus lambda, यानी चाहे तो आप कॉलम वाइज ऐड करो चाहे रो वाइज, वाइज ऐड करो, आपको थ्री एक्स प्लस लैम्डा मिल जाएगा। तो यानी आर, या तो ऐसे करो, सी वन में क्या कर दो, सी वन की जगह C one plus C two plus C three, या आर वन की जगह R one plus R two plus R three. तो क्या होगा Students आपके पास, जब सी वन में C two plus C three को ऐड करो, x plus x plus x, three x plus lambda, यहाँ भी x plus x plus x, three x plus lambda, x plus x plus x, three x plus lambda, और यहाँ x, x plus lambda, x, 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 x plus lambda. तो Students यहाँ से three x plus lambda common first column से, तो हमारे पास क्या बच गया, one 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 one, x, x plus lambda, x, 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 x plus lambda. और जब भी वन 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 आ जाए हम क्या करते हैं Students, प्रॉपर्टी लगाते हैं। अगर कॉलम में वन वन है तो रो में प्रॉपर्टी, रो में वन वन है तो कॉलम में। अब हम दो जीरो बनाएंगे, one minus one zero, one minus one zero, यानी R one minus R two कर देंगे, R two minus are three. तो आर वन में क्या प्रॉपर्टी लगाएं, R one minus are to, और are to में क्या लगाएं Students, R two minus R three. तो यहाँ पे देखिए Student, three x plus lambda यहाँ पे बन गया वन माइनस वन जीरो, इसमें से जब इसको माइनस करोगे तो माइनस का लैम्डा, और ये x minus x zero, one minus one zero, इसमें से जब इसको माइनस करोगे लैम्डा, और इसमें से इसको माइनस करोगे माइनस लैम्डा, और ये one x x plus lambda. अब Students दो जीरो यहाँ भी है, दो जीरो यहाँ भी है, तो किसी भी रो से या किसी या फर्स्ट रो से एक्सपेंड कर दो या फर्स्ट कॉलम से। तो मैं फर्स्ट कॉलम से एक्सपेंड करता हूँ Student, expand By c one. अब सी वन से एक्सपेंड करो Students, क्योंकि सी वन में दो जीरो बन गए, तो three x plus lambda plus minus plus plus का वन इंटू, आप क्या करोगे, इसको छोड़ दोगे, इसको छोड़ दोगे, minus lambda minus lambda minus lambda square plus का माइनस जीरो, तो ये क्या आया हमारे पास, three x plus lambda into lambda square. This we had to prove is equal to right hand side. So L H S is equal to R H S. अब Students इसका जो फोर्टीन्थ का सेकंड पार्ट है वो क्या है, सेम है जो हमने जैसे फर्स्ट पार्ट किया है। हम क्या करें, हमें x plus a plus b plus c चाहिए राइट साइड में, तो x plus a plus b plus c यानी इसको इसमें ऐड कर दें तो मिल जाएगा। यानी यहाँ पे प्रॉपर्टी क्या लगाएंगे हम, c one plus c two plus c three. तो सी वन में x plus a plus b plus c बन जाएगा, उसको कॉमन लेंगे, जैसे मैंने लास्ट सम किया था वैसे इसको ट्राई योर सेल्फ, आपने खुद करना है, प्रॉपर्टी ये लगेगी स्टूडेंट, ट्राई योर सेल्फ। अब हमें यहाँ पे चाहिए x plus y into nine y square, x plus y into nine y square चाहिए। तो Students ये देखिए x plus x two x plus x three x plus three y बन जाएगा। अगर इस तरह से ऐड करें तो three x plus three y, यहाँ पे भी three x plus three y, यहाँ भी three x plus three y, तो three x plus three y में थ्री कॉमन ले लेंगे हम। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी लगाएंगे स्टूडेंट, सी वन की जगह c one plus c two plus c three. तो प्रॉपर्टी जब लगेगी हमारे पास तो यहाँ क्या आ जाएगा, x plus x plus x three x plus y plus two y three y, तो यहाँ भी three x plus three y और यहाँ भी three x plus three y, और यहाँ बन गया x plus y as it is x x plus two y, और यहाँ x plus two y x plus y x. अब Students यहाँ पे three x plus three y common, यहाँ से three x plus three y common ले लिया हमने, तो अंदर क्या बच गया, one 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 x plus y x x plus two y x plus two y x plus y और एक्स। अब स्टूडेंट यहाँ पे वन वन वाली प्रॉपर्टी, वन वन वाली प्रॉपर्टी क्या है, आर वन की जगह क्या रहे हैं, R one minus R two, और are to की जगह R two minus R three. तो यहाँ पे देखिए students three x plus three y में से थ्री कॉमन ले लिया, अंदर एक्स प्लस वाई बच गया, तो हमें एक्स प्लस वाई चाहिए था, देखिए राइट हैंड साइड में। अब देखिए Students वन माइनस वन ये हो जाएगा, R one minus R two किया तो ये जीरो हो जाएगा, इसमें से इसको माइनस करोगे ये वाई, इसमें से इसको माइनस करोगे एक्स माइनस एक्स एक्स, ये cancel, two y minus y y, और यहाँ पे जीरो, ये इसमें से इसको माइनस करो माइनस का टू वाई, जब इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये वाई, और यहाँ बचा one x plus two y और यहाँ पे एक्स। अब इसको एक्सपेंड करो Students, जब आप एक्सपेंड करोगे फर्स्ट कॉलम से तो क्या होगा, three into x plus y plus minus plus, plus का वन इंटू, इसको छोड़ दोगे इसको छोड़ दोगे तो इसकी मल्टीप्लाई है वाई स्क्वायर, माइनस इसकी मल्टीप्लाई यहाँ माइनस माइनस प्लस का टू वाई स्क्वायर, तो ये कितना हो थ्री वाई स्क्वायर, तो three into three y square into x plus y. तो ये क्या आया Students हमारे पास nine y square into x plus y. This we had to prove. ये देखिए this is equal to R H S. अब Students फिफ्टींथ का हम फर्स्ट पार्ट देखते हैं। फिफ्टींथ का फर्स्ट पार्ट वो क्या कहता है, तो Students इसको हमने इसके इक्वल प्रूव करना है। अब हमारी Determinant के अंदर कोशिश रहती है जीरो बनाने की, तो जीरो बन सकता है। ये देखिए Students यहाँ पे बी प्लस सी है, अगर इसमें से इसको माइनस कर दो और इसको माइनस कर दो, बी बी प्लस सी में से बी माइनस होगा तो सी बच जाएगा, सी में से सी माइनस होगा तो जीरो। यानी मैंने क्या किया, सबसे पहले आर वन की जगह क्या कर दिया, R one minus R one minus R two minus R three. तो जब इसमें से इसको और इसको माइनस किया तो ये बन गया जीरो। जब ए में से सी प्लस ए को माइनस किया तो ए से ए कैंसिल, तो माइनस का सी और ये माइनस का सी, ये कितना बन जाएगा देखिए, ए में से जब माइनस करेंगे C minus A minus C को तो ये कैंसिल हो जाएगा। इसी तरह ए में से यहाँ minus B minus A minus B, अब इन दोनों को माइनस करेंगे तो ये बचेगा, और ये बी, ये सी प्लस ए, ये बी और ये सी और ये सी और ये ए प्लस बी। Students यहाँ से हमारे पास ये कैंसिल हो गया, यहाँ से ये कैंसिल हो गया, तो हमारे पास ये माइनस का टू सी बचा, ये माइनस का टू बी बच गया, तो ये बना हमारे पास zero B C minus two C, C plus A C minus two B B A plus B. अब Students यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे, take two common from, take two common from R one, R one से टू कॉमन लिया, टू कॉमन लिया तो यहाँ पे टू बाहर आ गया हमारे पास, zero B C minus C, C plus A C minus B B A plus B. अब Students एक जीरो यहाँ बन गया, अब अगर मैं इसको इसमें ऐड करता हूँ तो जीरो बन जाएगा माइनस सी प्लस सी, लेकिन यहाँ पे सी बन जाएगा। तो अगर इसको इसमें ऐड करता हूँ यहाँ तो जीरो बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे जीरो खत्म हो जाएगा। तो आप इसको इसमें ऐड कर दो, यानी आर थ्री में are to को ऐड कर दो, और इसको अगर इसमें ऐड करो यहाँ जीरो बन गया, लेकिन यहाँ पे ये जीरो खत्म हो जाए, बी प्लस जीरो बी बन जाएगा। तो फिर आप इसको इसमें ऐड कर दो, यानी are to में क्या कर दो आप, R two plus R three, R one, R two में R two plus R one, और आर थ्री में भी R three plus R one करो। तो क्या आएगा Students, ये टू एज इट इज, यहाँ पे R one as it is, R one में कोई प्रॉपर्टी नहीं, आर टू में क्या प्रॉपर्टी है, इसमें से इसको ऐड करना है तो बी, जब इसमें इसको ऐड करोगे ए बच जाएगा, जब इसमें इसको ऐड करोगे जीरो, इसमें इसको ऐड करोगे आर थ्री में आर वन को ऐड करना है सी, इसमें इसको ऐड करोगे जीरो और इसमें इसको ऐड करोगे ए बच गया। अब कोई और गुंजाइश जहाँ पे जीरो बन सकता है, कैसे भी जीरो नहीं बनेगा, चाहे सी वन में सी टू, कोई भी प्रॉपर्टी लगा, अब इसके अलावा और जीरो नहीं बनेंगे। तो अब क्या करें, अब हमारे पास ऑप्शन है सिर्फ एक्सपेंड करने का। तो एक्सपेंड कर दें हम Students, सी वन से करो या आर वन से करो, expand by C one, C one से एक्सपेंड करता हूँ मैं, ये प्लस का जीरो इंटू तो छोड़ देंगे हम, प्लस माइनस प्लस, फिर ये माइनस का बी इंटू करेंगे, माइनस का बी इंटू इसके सामने वाली रो छोड़ो और इसके सामने वाले खोलो, तो माइनस सी ए की यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो माइनस सी ए, फिर माइनस का साइन, जब इसको करोगे ऐसे तो इसकी यहाँ जीरो इंटू ए जीरो हो जाएगा। इसी तरह से प्लस माइनस प्लस, फिर प्लस का सी इंटू सी इंटू इसको छोड़ो इसको छोड़ो, इसकी जीरो माइनस माइनस प्लस का ए बी, जीरो प्लस का ए बी हो जाएगा। अब ये क्या बना Students, two into minus B को माइनस सी ए से मल्टीप्लाई करेगा ए बी सी प्लस ये जीरो हो जाएगा, प्लस सी को ए बी सी, ये ए बी सी हो जाएगा। तो A B C plus A B C two into two A B C और two into two A B C four A B C. This we had to prove is equal to right hand side. So left hand side is equal to right hand side. अब Students फिफ्टींथ का सेकंड पार्ट देखते हैं हम लोग। फिफ्टींथ के सेकंड पार्ट में इसको हमें इसके इक्वल प्रूव करना है। तो ये क्या है, एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू हमारे पास यहाँ से मिल गया। इन सबको ऐड कर दें, x plus one plus one, x plus two, x plus one plus x plus one, x plus two. तो यानी सी वन में क्या प्रॉपर्टी लगाएंगे, C one plus C two plus C three. तो उसके बाद Students आप खुद करोगे तो यहाँ पे वन वन बन जाएगा। जब इसको प्रॉपर्टी को लगाने के बाद आपने इसको खुद करना है, तो ट्राई योर सेल्फ। अब Students मैं इसका सिक्सटीन क्वेश्चन करवाता हूँ आपको। अब Students सिक्सटीन क्वेश्चन में देखिए, हमें इस Determinant को ए क्यूब माइनस वन सारे का होल स्क्वायर के इक्वल प्रूव करना है इसको। अब ए क्यूब माइनस वन को क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ Students, मैं आपको अलग से रफ में करके दिखाता हूँ। क्या मैं इसको इस वे से बोल सकता हूँ, ए क्यूब माइनस वन को, ए क्यूब माइनस वन है, ए क्यूब माइनस वन को मैं वन को वन की क्यूब बोल सकता हूँ, और A cube minus B cube का क्या फार्मूला है, A minus B into A square plus B square one का square plus A B, A into one हमारे पास ये है। तो Students यानी मुझे ए क्यूब माइनस वन बनाना है तो एक ए माइनस वन का फैक्टर चाहिए, दूसरा A square plus one plus A चाहिए, यानी A square plus one plus A चाहिए मुझे।
सो Students, अगर हमें ए क्यूब माइनस वन बनाना है तो मेरे को एक फैक्टर चाहिए a square plus a plus one, तो a square plus a plus one बन जाएगा अगर हम सबको ऐड कर दें। तो ऐड करें, यानी सी वन में क्या प्रॉपर्टी लगाएं, C one plus C two plus C three. तो प्रॉपर्टी लगाएंगे Students तो क्या आएगा, one plus a plus a square, one plus a plus a square, ये भी a square plus one plus a square, ये भी a plus a square plus one बन जाएगा। और यहाँ ए वन ए स्क्वायर, यहाँ पे a square a one. Student सिर्फ फर्स्ट प्रॉपर्टी में हमें सोचना होता है Determinant के सभी क्वेश्चंस में, उसके बाद सब सारा का सारा जो सम है बहुत इजी बन जाता है, क्योंकि फर्स्ट प्रॉपर्टी में सोचने के बाद अब देखिए यहाँ पे इसको मैं कॉमन ले लूंगा और कॉमन लेने के बाद यहाँ पे वन वन बन जाएगा, फिर वन वन वाली प्रॉपर्टी आप सभी को पता है क्या होती है। तो इसलिए सिर्फ फर्स्ट प्रॉपर्टी को थोड़ा सा ध्यान से सोचना होता है, बाकी सम अपने आप हो जाता है। अब देखिए students, a square plus a plus one यहाँ से common, a square plus a plus one यहाँ से कॉमन, अंदर क्या बच गया, यहाँ बच गया one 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 a one a square a square a one. आप क्या करोगे Students, यहाँ पे इसमें से माइनस इसको माइनस करोगे, R one minus R two और are to यहाँ R two minus R three. अब देखिए वन माइनस वन ये हो जाए zero, a square plus a plus one और यहाँ पे वन माइनस वन जीरो और ये ए माइनस वन बन जाएगा और ये a square minus a, a square minus a बनेगा, ये ए स्क्वायर माइनस ए। अब यहाँ वन माइनस वन जीरो, जब इसमें से वन माइनस ए स्क्वायर बनेगा, ये one minus a square, one minus a square और ये ए माइनस वन, और यहाँ पे बना Students वन ए स्क्वायर और वन। अब देखिए Students यहाँ पे a square plus a plus one, अब यहाँ पे जीरो ए माइनस वन और यहाँ से ए कॉमन लिया तो अंदर ए माइनस वन। अब यहाँ पे जीरो ये माइनस कॉमन ले लिया तो ए स्क्वायर माइनस वन बन जाएगा, ए स्क्वायर माइनस वन के फैक्टर ए माइनस वन और ए प्लस वन और यहाँ पे ए माइनस वन और यहाँ वन ए स्क्वायर वन। अब यहाँ से ए माइनस वन कॉमन और यहाँ से भी ए माइनस वन, यानी ए माइनस वन हमारे पास दो बार कॉमन आ गया। और बाहर पहले क्या पड़ा है, a square plus a plus one पड़ा है, तो अंदर क्या बच गया, zero one a zero minus a plus one one और जीरो ए स्क्वायर वन। तो Students हमें पता है a minus b into a square plus one का square b square plus a b, ये ए क्यूब माइनस वन का फार्मूला है। तो हमारे पास ये देखिए, मैं यहाँ से करता हूँ, ये हमारे पास ये फार्मूला बन गया हमारे पास। ये देखिए ये जो है ये a minus one into a square plus a plus one, a cube minus one का फार्मूला, तो ये बन गया ए क्यूब माइनस वन और बाहर ए माइनस वन पड़ा है, और अंदर क्या है Students, zero one a zero minus a plus one one, और ये है one one a square a, one a square one, ये बचा देखिए Students यहाँ पे वन आएगा। ओके, अब इसको एक्सपेंड करते हैं Students फर्स्ट कॉलम से, तो एक्सपेंड बाय फर्स्ट कॉलम, तो a cube minus one as it is, a minus one as it is, तो प्लस माइनस प्लस, प्लस का वन इंटू इसको छोड़ दो और इसको छोड़ दो, तो वन माइनस वन माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, ए की यहाँ multiply a square plus a. Again student देखिए a minus one into one plus a square plus a, ये ए क्यूब माइनस वन का फार्मूला, तो ये ए क्यूब माइनस वन और ये भी हमारे पास ए क्यूब माइनस वन का फार्मूला, तो ये क्या हो गया Students, a cube minus one सारे का whole square. This is we had to prove right hand side. So left hand side is equal to right hand side. अब Students सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, हमने इसको इसके इक्वल प्रूव करना है, तो हमें राइट हैंड साइड में क्या चाहिए, x plus y plus z. देखिए x plus z plus y, y plus x plus z, और इन सबको ऐड कर दे तो x plus y plus z, यहाँ पे दो वाई बन जाएंगे, दो जेड और दो एक्स। यानी क्या करूँ, अगर इसको इसको और इसको ऐड कर दूँ, यानी ये क्या है आर वन में R one plus R two plus R three अगर मैं करता हूँ तो वो मिल जाएगा मुझे जो चाहिए। तो यहाँ पे इन सबको ऐड करूँ इसमें, तो एक्स और एक्स दो एक्स प्लस दो वाई प्लस दो जेड, और यहाँ x plus y plus z, और यहाँ भी y plus x plus z, यानी x plus y plus z, ये बन जाएगा Students. और यहाँ पे ये second row as it is z plus x, ये जेड और ये एक्स, ये एक्स प्लस वाई, ये वाई और ये जेड। अब x plus y plus z सबसे कॉमन, तो x plus y plus z सबसे कॉमन, तो यहाँ x plus y plus z यहाँ से टू कॉमन ले लिया तो x plus y plus z यानी टू बच जाएगा, यहाँ यहाँ पे वन बच जाएगा, यहाँ वन बच जाएगा, और ये जेड प्लस एक्स, ये जेड, ये एक्स, ये एक्स प्लस वाई, ये वाई और ये जेड। अब हमारा कंसंट्रेशन क्या होता है, जीरो बनाने की ओर, जीरो बन जाएगा Students. ये देखिए इसमें से इसको ही माइनस करो और इसको ही, तो जीरो बन जाएगा, और इसमें से इसको माइनस कर दो तो जीरो बन जाएगा। यानी सी वन में क्या कर दें, C one minus C two minus C three, और सी टू में क्या प्रॉपर्टी लगाएं, C two minus C three. तो ये x plus y plus z, जब इसमें से इसको भी माइनस करो इसको ही, तो ये जीरो बन गया, इसमें से इसको माइनस करो और इसको ये भी जीरो बन गया, इसमें से इसको माइनस करो इसको, ये एक्स माइनस जेड बच गया। जब इसमें से इसको जीरो, ये जेड माइनस एक्स बच जाएगा, और ये वाई माइनस जेड, और ये वन एक्स और ये जेड एज it is.
अब Students हमने करना क्या है, एक्सपेंड करते हैं, हम एक्सपेंड करते हैं आर वन से, तो x plus y plus z, यहाँ प्लस माइनस प्लस, प्लस का वन इंटू इसकी मल्टीप्लाई यहाँ जीरो माइनस इसकी मल्टीप्लाई यहाँ, यानी x माइनस जेड की मल्टीप्लाई z माइनस एक्स के साथ। अब Students x plus y plus z, और यहाँ पे देखिए ये x माइनस जेड है, ये माइनस बचा और x माइनस जेड, और यहाँ से माइनस कॉमन ले तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ये भी x माइनस जेड। तो हमारे पास क्या बन गया, x plus y plus z, और ये x माइनस जेड और x minus z, x minus z का होल स्क्वायर। और हमें यही चाहिए Students, this we had to prove is equal to right hand side, so left hand side is equal to right hand side. ये देखिए Students हमें यही प्रूव करना था, ये देखिए। नेक्स्ट स्टूडेंट हम एटीन्थ क्वेश्चन करते हैं। एटीन्थ क्वेश्चन क्या है देखते हैं। अब Students एटीन्थ क्वेश्चन में हमें इसको इसके इक्वल प्रूव करना है। इससे पहले आप नोट करें, ये नोट लिख देता हूँ मैं, नोट करें आप लोग। A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. अब देखिए स्टूडेंट अगर ये माइनस कॉमन ले लें तो यही चीज़ बनेगी इसमें, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C यही बनेगा। लेकिन इस, इसके लिए मुझे ये फैक्टर चाहिए क्योंकि इस, इसका फार्मूला क्या है, ये है, तो हमें इस आइडेंटिटी के लिए ये फैक्टर चाहिए, A plus B plus C, A square plus B square. तो A plus B plus C मेरे पास बन गया, कैसे, A plus B plus C, ये देखिए, या आप ऐसा करो B plus C plus A, C plus A plus B, A plus B plus C, यानी सी वन में सी थ्री को ऐड कर दो, मेरे पास A plus B, B plus C बन जाएगा। A plus B plus C बन गया तो मेरे पास एक फैक्टर बन गया, तो दूसरा फैक्टर मुझे चाहिएगा वो मैं निकाल लूँ। अब students A plus B plus C बन गया हमारे पास, तो यहाँ पे क्या प्रॉपर्टी लगाएंगे हम, प्रॉपर्टी सी वन में आप लेफ्ट हैंड साइड लेंगे Students सबसे पहले, तो सी वन ले करके सी वन में क्या करोगे, C one plus C three, तो C one plus C three करोगे तो हमारे पास आएगा B plus C plus A, C plus A plus B, A plus B plus C, A plus B plus C, और ये सेकंड as A minus B, B minus C, C minus A, A B C. अब देखिए Students यहाँ पे मैं A plus B plus C common ले लेता हूँ और यहाँ ए बी सी को मैं यहाँ पे कैंसिल कर सकता हूँ, कैसे, सी टू में से सी थ्री को माइनस करके। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी लगाओ C two minus C three और टेक Common A plus B plus C from C one और कॉमन भी ले लेते हैं। तो देखिए student, A plus B plus C common आ गया हमारे पास, अंदर बच गया हमारे पास वन वन वन। अब इसमें से इसको माइनस करो माइनस का बी, इसमें से इसको माइनस करो माइनस का सी, और इसमें से इसको माइनस करो माइनस का ए, और ये ए बी सी। आज Students मैं माइनस बी कॉमन ले लेता हूँ यहाँ से, चाहो तो आप कॉमन ले लें, अगर नहीं लेना चाहते तो वो आपकी मर्जी है। तो चलो मैं नहीं कॉमन लेता, तो फिर यहाँ पे R one minus R two कर देते हैं, या जीरो बनाते हैं। आर वन की जगह R one minus R two और are to की जगह R two minus R three. तो Students यहाँ पे A plus B plus C और यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए students one minus one zero हो जाएगा, ये minus B plus C, minus B plus C, यानी ये जब इसमें से इसको माइनस करो तो सी माइनस बी बन जाएगा, तो इसमें से इसको माइनस करो ए माइनस बी, इसमें से इसको माइनस करो जीरो, इसमें से इसको माइनस करो तो ए माइनस सी बन जाएगा, और जब इसमें से इसको माइनस करो बी माइनस सी, और ये वन, ये माइनस ए और ये होने का सी। तो अब Students इसको एक्सपेंड करते हैं, A plus B plus C, यहाँ से कोई कॉमन तो है नहीं है कुछ भी, तो प्लस माइनस प्लस, प्लस का वन इंटू, हम इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ c माइनस बी की मल्टीप्लाई करेंगे हम b माइनस सी के साथ, और माइनस का साइन इसकी मल्टीप्लाई यहाँ a माइनस सी की मल्टीप्लाई करेंगे a माइनस बी के साथ। तो a plus B plus C और यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई यहाँ B C minus B square minus C square minus minus plus का बी सी, ये माइनस का साइन, इसको यहाँ ए स्क्वायर माइनस, अब ये ब्रैकेट में सोल्व कर रहा हूँ Students क्योंकि सारी के आगे माइनस है, minus A C minus B को यहाँ माइनस ए बी और माइनस माइनस प्लस का बी सी। अब देखिए students A plus B plus C, यहाँ पे B C minus B square minus C square plus B C minus A square minus और माइनस प्लस का ए सी और माइनस के साथ एक खुला प्लस का ए बी और माइनस प्लस माइनस का बी सी। अब इससे ये कैंसिल हो गया प्लस का बी सी। अब जो बाकी है उसमें से माइनस कॉमन लेंगे हम, A plus B plus C, इस सारे में से माइनस कॉमन लिया मैंने, माइनस बाहर आ गया तो अंदर बच गया ए स्क्वायर प्लस का प्लस का बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर और ये प्लस का बी सी था, माइनस का माइनस का ए बी बच गया और माइनस का बी सी और प्लस का ए सी था, ये माइनस का ए सी बन गया। अब Students ये देखिए ये वही फार्मूला बन गया, A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ये देखिए minus A B minus B C minus C A. तो ये किसका फार्मूला बन गया हमारे पास, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C.
अब इसको माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये क्या आ जाएगा, three A B C plus का माइनस का ए क्यूब माइनस का बी क्यूब माइनस का C cube. This is equal to right hand side, hence proved. यही हमें प्रूव करना था Students. अब Students मुझे चाहिए A plus B plus C सारे की होल क्यूब, इसको प्रूव करना है इसकी होल क्यूब के। मुझे A plus B plus C चाहिए, तो A plus B plus C कैसे बन सकता है? अगर इनको इस तरह से ऐड करता हूँ column wise, C one plus C two plus C three, two A plus two A, four A plus A, five A बनेगा माइनस बी माइनस सी, तो हमें five A minus B minus C नहीं चाहिए। अगर इसको इस तरह से ऐड करता हूँ A minus B minus C, तो प्लस टू बी करें तो प्लस का बी बन जाए, माइनस सी में प्लस टू सी करें प्लस का सी बन जाए, A plus B plus C बन जाएगा अगर मैं आर वन are to और आर थ्री को ऐड करता हूँ। देख लीजिए स्टूडेंट, आर वन में क्या करो, R one plus R two plus R three, सिर्फ पहली प्रॉपर्टी ही सोची है, इसके बाद खुद हो जाएगा सम। देखिए A minus B minus C में टू बी को ऐड किया और टू सी को ऐड कर दिया, और यहाँ टू ए में B minus C minus A को ऐड कर दिया, टू सी को ऐड कर दिया, और टू ए में टू बी को ऐड कर दिया plus C minus A minus B को ऐड कर दिया। यहाँ पे two B two C, B minus C minus A two C, two B C minus A minus B. तो Students यहाँ पे क्या बच गया हमारे पास, ए माइनस ए बच गया एक, तो माइनस का b plus two b plus का b minus C plus two C plus का सी। यहाँ two A minus A, A plus B minus C plus two C plus C, two A minus A, A, two B minus B plus B plus C. तो टू बी ये B minus C minus A two B, उसके बाद two C two C C minus A minus B. अब A plus B plus C common हो गया Students, तो A plus B plus C जब मैंने कॉमन लिया तो अंदर क्या बच गया, वन वन वन, ये two B, B minus C minus A two B, two C two C C minus A minus B. अब Students प्रॉपर्टी लगाई वन वन वाली, तो वन वन वाली क्या प्रॉपर्टी है, C one minus C two, C two minus C three. C one के यहाँ C one minus C two करेंगे और सी टू के यहाँ C two minus C three. क्यों Students, क्योंकि यहाँ पे इसको जीरो बनाए तो इसमें से इसको माइनस करो, यहाँ जीरो बनाए तो इसमें से इसको माइनस करो, तो ये बन जाएगा हमारे पास A plus B plus C, one minus one ये हो गया जीरो, टू बी में से इसको माइनस करो, जब इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये बन जाएगा B plus C plus A, और इसमें से इसको माइनस करो जीरो, अब इसमें से इसको माइनस करो जीरो, इसमें से जब इसको माइनस करोगे Students ये B B minus C minus A minus two B, B minus C minus A minus two B, Minus A minus two B, तो बी माइनस टू बी क्या आ जाएगा, माइनस का बी, तो ए माइनस का B minus C minus A बनेगा। इसमें से जब इसको माइनस करो तो ये भी बन जाएगा C plus A plus B, और ये वन टू बी, और ये C minus A minus B as it is. यहाँ से माइनस कॉमन लिया Students, ये प्लस प्लस, यहाँ पे A plus B plus C common, यहाँ से A plus B plus C common, तो A plus B plus C हमारे पास यहाँ से भी कॉमन आ गया एक, एक A plus B plus C यहाँ से कॉमन आ गया, तो हमारे पास ये बच गया zero one zero zero minus one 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 two B C minus A minus B. अब इसको एक्सपेंड करो Students, ये A plus B plus C सारे की होल क्यूब, और यहाँ बच गया, इसको एक्सपेंड करोगे जब आप, ये एक्सपेंड कैसे होगा Students, plus minus plus, plus का वन इंटू, ये एक्स्ट्रा लिखा गया, प्लस का वन इंटू, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, वन माइनस जीरो, तो ये आया Students हमारे पास A plus B plus C सारे की whole cube. This we had to prove is equal to right hand side, so left hand side is equal to right hand side. यही हमें प्रूव करना था Students. ये देखिए A plus B plus C की होल क्यूब। अब देखिए Students, वहाँ पे A plus B plus C था, ए बी सी में था, ये एक्स वाई जेड में सेम क्वेश्चन है। वहाँ A plus B plus C की क्यूब प्रूव करना था, यहाँ X plus Y plus Z की क्यूब प्रूव करना है। ये देखिए आप क्वेश्चन भी देख सकते हो, सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ पे ये इस तरह से है, ये रो में है, ये कॉलम में है, इस वे से है। यहाँ पे टू ए टू ए है, यहाँ पे टू एक्स टू वाई है, टू वाई टू जेड है, तो सेम क्वेश्चन है, तो प्रॉपर्टी क्या लगी, सेम रहेगा। इसको खुद सोल्व करना है Students. हमें X plus Y plus Z चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ, आर वन में इसको इसको ऐड करता हूँ, देख two Y plus two Z plus X minus Y minus Z, तो X plus Y plus Z बन जाएगा। तो मैं प्रॉपर्टी लगाऊंगा स्टूडेंट, आर वन में R one plus R two plus R three, बिल्कुल सेम बन जाएगा question students, it is same as question nineteen. तो ट्राई योर सेल्फ, तो आपने खुद करना है ये क्वेश्चन। प्रॉपर्टी मैंने आपको बता दी, वही सेम प्रॉपर्टी लगेगी। आप ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं Students. अब देखिए Students, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि हमें इस Determinant को ट्वाइस ऑफ दिस Determinant के इक्वल प्रूव करना है। तो हमें चाहिए सिर्फ बाहर टू चाहिए, तो हमें बाहर टू चाहिए, तो हम टू लेके आ सकते हैं Students. क्या करें अब सभी देखिए एक्स में इन सबको ऐड कर दें, C one plus C two plus C three, तो टू एक्स बन जाएंगे, टू वाई और टू जेड बन जाएंगे। तो मैंने क्या किया, सी वन में क्या किया, C one plus C two plus C three, तो यहाँ X plus X plus two X हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा, टू जेड, तो टू कॉमन ले लिया X plus Y plus Z, ये भी two X plus two Y plus two two Z बनेगा, तो two into X plus Y plus Z, यहाँ भी two into X plus Y plus Z बन जाएगा। अब यहाँ पे वाई प्लस जेड, यहाँ पे जेड प्लस एक्स, यहाँ पे एक्स प्लस वाई, और यहाँ जेड प्लस एक्स, यहाँ एक्स प्लस वाई और यहाँ वाई प्लस जेड।
अब Students टू बाहर ले लिया मैंने, अंदर क्या बच गया, x plus y plus z, x plus y plus z, x plus y plus z. अगले क्वेश्चन में भी सेम ही रहेगा स्टूडेंट क्वेश्चन, उसमें x plus y plus z को भी हम कॉमन ले लें, फिर वन वन बन जाएगा, फिर उसको वन वन वाली प्रॉपर्टी यूज करेंगे और फिर उसको एक्सपेंड करेंगे अगले क्वेश्चन में, ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन में। लेकिन इसमें हमें सिर्फ टू चाहिए तो मैंने टू ले लिया बाहर। ये वाई प्लस जेड, ये जेड प्लस एक्स, ये एक्स प्लस वाई, ये जेड प्लस एक्स, ये एक्स प्लस वाई और ये वाई प्लस जेड। अब मुझे क्या चाहिए, क्या एक्स वाई जेड चाहिए यहाँ पे। एक्स वाई जेड कैसे बनेगा, वाई प्लस जेड, इस, अगर इसमें से इसको माइनस करूँ तो ये एक्स बन जाएगा, इसमें से इसको जेड और एक्स कैंसिल हो जाएगा। यानी मैं क्या करूँ, सी वन में क्या कर दूँ, C one minus C two. जब C one minus C two करूंगा तो इसमें से इसको माइनस करो तो ये एक्स बच जाएगा, इसमें से इसको माइनस करो जेड कट जाएगा एक्स का, ये वाई, जब इसमें से इसको माइनस करो एक्स और वाई, ये जेड बच जाएगा, ये वाई प्लस जेड, ये जेड प्लस एक्स और ये एक्स प्लस वाई, ये जेड प्लस एक्स, ये एक्स प्लस वाई और ये वाई प्लस जेड। अब देखिए Students, मेरे को एक्स वाई जेड चाहिए था, एक्स वाई जेड, अब यहाँ पे जेड एक्स वाई चाहिए, देखिए थर्ड कॉलम में जेड एक्स वाई चाहिए तो जेड एक्स वाई मिल जाएगा अगर सी थ्री में से इसको माइनस करें तो। अब सी थ्री माइनस क्या कर दो, C three minus C one, तो ये टू एज इट इज। अब देखिए ये एक्स वाई जेड, यहाँ पे वाई प्लस जेड, ये जेड प्लस एक्स और ये x plus y as it is, और जब इसमें से इसको माइनस करो तो ये जेड बच जाएगा, इसमें से इसको ये एक्स बच जाएगा और ये वाई बच जाएगा। अब मुझे ये जेड एक्स वाई नहीं चाहिए, सेकंड कॉलम में चाहिए वाई जेड एक्स, ये देखिए वाई जेड एक्स चाहिए तो ये वाई जेड एक्स बन जाएगा अगर इसमें से इसको माइनस करो। अब क्या करो, सी टू में से क्या करो, C two minus C three, तो अब यहाँ पे student two as it is, ये एक्स वाई जेड, इसमें से इसको माइनस करो, वाई, ये जेड और ये एक्स और ये जेड और ये एक्स और ये वाई, तो यही हमें प्रूव करना था Students. अब स्टूडेंट इसको मुझे इसके इक्वल प्रूव करना है, बिल्कुल सेम वैसा ही क्वेश्चन है, तो मुझे a plus b plus c भी बाहर चाहिए, टू भी चाहिए और a plus b plus c भी, यही सेम क्वेश्चन देखिए Students. अगर मैं इस सारे फैक्टर को कॉमन तो x plus y plus z आ जाएगा बाहर, तो यहाँ x plus y plus z की two a plus b plus c है, सेम क्वेश्चन है। तो हम प्रॉपर्टी यूज करेंगे सी वन में, C one plus C two plus C three, again two into a plus b plus c बन जाएगा। यदि इन तीनों को ऐड करें, इसको भी two into a plus b plus c और यहाँ भी two into a plus b plus c बन जाएगा, और यहाँ सी प्लस ए, ये ए प्लस बी, ये बी प्लस सी और ये ए प्लस बी और ये बी प्लस सी और ये सी प्लस ए। अब Students ये सारा कॉमन आ जाएगा, two into a plus b plus c common, तो अंदर बच जाएगा हमारे पास one one one, c plus a, a plus b, b plus c, a plus b, बी प्लस सी और सी प्लस ए। अब Students वन वन वाली प्रॉपर्टी दोनों हाथों से यूज करेंगे हम लोग। तब यहाँ पे R one minus R two करते हैं Students, और are to की जगह R two minus R three. तो यहाँ पे two into A plus B plus C as it is, यहाँ पे वन माइनस वन जीरो, ये इसमें से इसको माइनस करो सी माइनस बी, इसमें से इसको माइनस करोगे ए माइनस सी, इसमें से इसको माइनस करो जीरो, इसमें से इसको माइनस करो ए माइनस सी, जब इसमें से इसको माइनस करो सी से सी कैंसिल, ये बी माइनस ए और ये वन, ये बी प्लस सी, ये सी प्लस ए। अब Students इसको एक्सपेंड करते हैं, two into A plus B plus C plus minus plus one into C one से एक्सपेंड करते हैं, वन इंटू इसकी मल्टी, इसको छोड़ दो और इसको छोड़ दो, तो इसकी मल्टीप्लाई यहाँ सी माइनस बी की मल्टीप्लाई बी माइनस ए के साथ, माइनस का साइन इसकी मल्टीप्लाई यहाँ ए माइनस सी की मल्टीप्लाई ए माइनस सी के साथ। तो two into A plus B plus C, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करो B C minus B square minus A C minus minus plus का ए बी माइनस का साइन। अब इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करो A square minus A C minus A C plus का सी स्क्वायर। अब students two into A plus B plus C और यहाँ पे B C minus B square minus A C plus A B minus A square minus minus plus का ए सी माइनस माइनस प्लस का ए सी और माइनस सी स्क्वायर, और इससे ये कैंसिल हो गया ए सी, बाकी जो बच गया वही answer two into A plus B plus C और ये A B plus B C plus A C बच गया minus A square minus B square minus C square. This we had to prove. So this is equal to right hand side. So left hand side is equal to right hand side. अब ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं Students, मुझे इसको इसके इक्वल प्रूव करना है, तो मुझे A square B square C square चाहिए बाहर। तो यहाँ से देखिए Students, फर्स्ट कॉलम से A A A A A common है, यहाँ से बी कॉमन है, यहाँ से सी कॉमन है, तो take common A B C from C one C two C three respectively. Common लेते हैं Students हम। जब हमने कॉमन लिया तो हमारे पास बचा ए, यहाँ पे ए प्लस बी, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए प्लस बी, यहाँ पे बी बच गया, और यहाँ पे बी कॉमन लिया तो सी बच गया, बी बच गया और बी प्लस सी बच गया, और यहाँ से सी कॉमन लिया ए प्लस सी, ए और यहाँ पे सी बच गया। अब मुझे हमारा कंसंट्रेशन कहाँ पे है, जीरो बनाने की ओर, तो ए बी सी जब मैंने कॉमन लिया तो यहाँ पे ए बी सी बाहर आ गया। अब ए प्लस सी यहाँ पे जीरो बन जाएगा। देखिए Students, इसमें से इसको माइनस करो और इसको माइनस करो, यानी आर वन में से क्या करो, R one minus R two minus R three.
तो ये ए बी सी, जब इसमें से इसको माइनस करो, इसको माइनस करो, तो यहाँ पे इससे ए से ए कैंसिल, माइनस का बी, माइनस का बी, माइनस का टू बी बच जाएगा। जब इसमें से इसको ही माइनस करोगे, इसको ही माइनस करोगे, तो ये माइनस का अगेन टू बी बच जाएगा। जब इसमें से इन दोनों को माइनस करोगे तो ये जीरो बच जाएगा। यहाँ पे ए प्लस बी, यहाँ पे बी, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, यहाँ पे बी प्लस सी और यहाँ पे सी। Students यहाँ से टू कॉमन ले लिया हमने, टू ए बी सी बाहर आ गया, टू बाहर आ गया, माइनस बी, यहाँ पे माइनस बी, ये जीरो, ये ए प्लस बी, ये बी और ये ए, ये बी, ये बी प्लस सी और ये सी। अब अगेन Students मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं जीरो बना सकता हूँ, यहाँ पे देखिए एक जीरो बन जाएगा यहाँ पे। अगर क्या क्या करें हम लोग, अगर इसमें से इसमें से इसमें से इसको माइनस कर दें तो ये जीरो बन जाएगा। तो या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, हमें दो जीरो बन जाएगी इस रो में, तो या फिर इसको इसमें ऐड कर दो तो एक जीरो यहाँ बन जाएगा, इसको इसमें ऐड कर दो एक जीरो यहाँ बन जाएगा। तो आप डायरेक्ट ये करो कि इसमें इसको ऐड कर दो, इसमें से इसको माइनस कर दो तो ये जीरो बन जाएगा। यानी सी वन में से क्या करो, C one minus C two, जब माइनस करेंगे तो टू ए बी सी, जब इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये जीरो बन जाएगा, जब इसमें से इसको माइनस करो तो ए बच जाएगा, जब इसमें से इसको माइनस करोगे माइनस का सी बच जाएगा, ये माइनस का बी, ये बी और ये बी प्लस सी और ये जीरो, ये ए और सी। अब एक्सपेंड करो आर आर वन से, एक्सपेंड जब करोगे तो एक्सपेंड बाय आर वन, क्योंकि आर वन में दो जीरो है, तो two A B C plus minus plus, तो ये क्या आ जाएगा प्लस माइनस, इसके साथ माइनस लगेगा और ये माइनस का बी पहले है तो बी इंटू इसको छोड़ दो और इसके सामने वाली कॉलम को छोड़ दो, तो इसकी मल्टीप्लाई यहाँ ए सी में से माइनस करोगे, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ माइनस का ए सी, ये माइनस का ए सी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस का ए सी, तो हमारे पास टू ए बी सी और ए सी प्लस ए सी, तो B into A C plus A C, two A C, तो two A B C multiply two A B C, तो हमारे पास आया four A square B square C square, और यही हमें प्रूव करना था Students. ये देखिए, so left hand side is equal to right hand side. So students आज के लिए इतना ही, बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो समझ आई है। अगर आपको समझ आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन उनको मिल सके। Thank you very much.